So hello YouTube family welcome back to channel FITNESSFREAKBYRAHULYADAV. So आज की जो मेरी वीडियो है एक ऐसी डाइट के बारे में है जो कि अप्रॉक्सीमेटली आपको 90 ग्राम protein दे सकती है।
नहीं, मैं नहीं मानता। अरे!
तो जी हाँ, आपने सही सुना, 90 ग्राम protein. 100 ग्राम chicken breast के अंदर आपको 30 ग्राम protein मिलता है और यहाँ पे मैं 300 ग्राम chicken breast लूँगा तो अप्रॉक्सीमेटली 90 ग्राम protein इस डाइट से आप ले सकते हैं। जो लोग नॉनवेज खाते हैं तो उनके लिए बहुत ही ऑसम डाइट है जो कि high protein मील है और फैट लॉस में आपको बहुत हेल्प करेगी आपका मसल मास इंक्रीज करने में। तो कैसे बनाना है मैं आपको रेसिपी शेयर करूंगा। 300 ग्राम chicken breast लेने के बाद आपको पैन में कनोला ऑयल डालना है। कनोला ऑयल बहुत हेल्दी होता है हमारे हेल्थ के लिए। और उसके बाद अच्छे से स्टिर करेंगे, फिर उसके बाद डालेंगे हम इसके अंदर चिकन और इसको अच्छे से पकाएंगे ताकि आपका जो चिकन है वो रबड़ ना बने। जैसे ही आप पकाओगे तो इसमें से वाटर रिलीज होगा और उसको 20 से 25 मिनट हम अच्छे से पकाएंगे। जैसे ही आपका चिकन पक जाएगा फिर हम उसके अंदर डालेंगे वेजिटेबल्स। तो वेजिटेबल्स में हमें डालना है कैप्सिकम, अनियन एंड टमाटो। बहुत टेस्टी बनेगा क्योंकि चिली चिकन ऐसे ही बनता है। उसके बाद जैसे ही आप वेजिटेबल्स डालोगे उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर हम डालेंगे इसके अंदर धमाका।
बैगन।
धमाके में डालेंगे सोया सॉस, विनेगर और शेजवान चटनी। जैसे ही आप तीनों चीज़ें इसके अंदर डाल दोगे, डालने के बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर हम डालेंगे tomato ketchup for the taste. अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत यूज़ करो, टमाटो केचप इतना कोई ज़रूरी नहीं है, बट स्टिल अगर आपको टेस्ट चाहिए तो आप थोड़ा सा डाल सकते हो। फिर उसके बाद हम डालेंगे सेंधा नमक। तो मैं आपको बोलूँगा सेंधा नमक एक बहुत ही हेल्दी सॉल्ट है जो कि आपकी बॉडी के अंदर वाटर रिटेंशन नहीं होने देता। फिर डालेंगे काली मिर्च जो कि फैट लॉस में भी हेल्प करती है। उसके बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको 5 से 10 मिनट पकाएं और भाई आराम से बैठ के बेड पे इसको खाओ और 90 ग्राम protein आपकी बॉडी के अंदर जाएगा तो आपका जो मसल मास है वो भी इंक्रीज होगा। पूरे दिन में आपको protein लेने की ज़रूरत नहीं है, बट स्टिल अगर आप जिम के बाद रिकवरी चाहते हो तो वे protein ले सकते हो। अगर ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस चाहते हो यार कमेंट करा करो। इंस्टाग्राम हैंडल पे भी आओ यार, वहाँ पे भी आके फॉलो करो ताकि हमारा जो इंस्टाग्राम हैंडल है वो भी वहाँ पे भी अब मैं शॉर्ट्स वीडियो डाला करूँगा। <clears throat> तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही। Have a great day, bye bye.